जी बिलकुल आज इत्वार का दिन है और हम आपको दिखा रहे हैं कराची के लोगों की एक मुख्तलिफ एक्टिविटी जो के शेहरे कराची और फिर दूर दरा से आई हुए लोग जाते हैं समंदर के अंदर और करते हैं मचलियों का शिकार फिशिंग कॉंपिटिशन जारी है जिसमें हर कोई अपनी अपनी मचली का शिकार करेगा और फाते वो करार पाएगा जो पकड़ेगा बहराय अरब के इस समंदर से सबसे बड़ी मचली यही है मचला कराची के इन लोगों का जो छुट्टी का दिन सो कर फिल्मे देख कर और क्रिकेट खेल कर नहीं बलके समंदर में गुजारते हैं ऐसे चंद लोगों ने फिशिंग कॉम्पेटीशन का एक मैच रख दिया समंदर में हर तरफ गश्टी के ये सवार काटे डाल कर मचली के फसने का इनतिजार कर रहे हैं इसमें बहुत सारी एडवेंचर है, बहुत कुछ चिकने को आपको मिलता है तकरीबन सुबह से हम लोग यहाँ पर आयमें, काफे हमने शिकार किया हैंड लाइन से जो है वो शिकार किया और अब बड़ी मचली के तलाश में मैं ट्रॉलिंग के लिए रोड से यूज कर रहा हूँ और जब कांटे में मचली लगती है तो फिर भुशी का कोई ठेका ना नहीं अब बड़ी मचली पकड़ लिया आपने बिनकुर बड़ी मचली है काफी आप सेवन केजी वेटर इसका ये देखें जी ये है वो मचली जो के इस ग्रॉप ने पकड़िया इसका नाम क्या है कोईन फिश है जी कोईन फिश है ये और कोईन का इन्होंने शिकार किया है कराची के समंदर में हम घूम रहे हैं और इस संडे तलाश कर रहे हैं उन शिकारियों को जो मचली का शिकार करके अपना शौक पूरा करते हैं कुछ काम्याब रहे तो किसी के हिस्थे में कुछ ना आया और अब फिशिंग कॉम प्टिशन के फाथे का इंतेखाब होना है अब सिल्सला ये है कि शाम हो चुकी है कश्टियों के आने का सिल्सला जारी है और किसने क्या तीर मारा उसका यहां पर वजन किया जा रहा है जी असलाव अलेकुम सब्से पहले यह बताएं कि आप यहां पर क्या कर रहे हैं मैं यहां पर जो है जो मचलियां पकड़ के लेकर आ रहे हैं उनका वेट कर रहा हूं और टेइट करने के बाद इसको रहे हैं और टेगाने के बाद फिर हम इसको रेइस्टरjadi कर रहे हैं किसे मचली पकड़ी उसने अप्र मुझन ता उसका और रहे हैं। 19 कीजी की है ये देखें जी ये 19 कीजी की मचली है और जिसको यहाँ पर लाया गया है इस मचले में तफरी भी है सुकून भी सीखने की लगन भी सबर की तलकीन भी और सबसे जादा ये के उत पर एतमाद भी कैमरामेन मुहम्मद सज्जात के साथ खजराजम जाग मनझार बलोचिस्तान